दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने ही YouTube channel the DM of villege पर। आज का वीडियो बहुत ही कमाल का है। आज की वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे डेंगू बुखार से कैसे बचें। जी हाँ, इस समय डेंगू बुखार बहुत ज़बरदस्त चल रहा है, तो आज की वीडियो में पूरी जानकारी देंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। डेंगू बुखार से बचने का हम आपको उपाय बताएंगे। डेंगू बुखार से कैसे बचें, डेंगू बुखार होने पर क्या करना चाहिए, आज की वीडियो में इसकी पूरी जानकारी देंगे। फिलहाल वीडियो को पूरा जरूर देखें। दोस्तों, डेंगू बुखार को हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक सलाह देता हूं, चाहे आप गांव में रहते हैं चाहे शहर में रहते हैं, अगर आपको बुखार आ जाता है तो तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। ये ना देखें कि हमें छोटा मोटा बुखार है, आप डायरेक्ट तुरंत जाएं अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास और तुरंत उसका इलाज कराएं। सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बता रहा हूँ, कोई सा भी बुखार हो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। अच्छा, डेंगू बुखार से बचाव के मैं आपको बारह घरेलू उपाय भी बताऊंगा। सबसे पहले तो आपको डॉक्टर के ही पास जाना है। यदि आपके पास आसपास डॉक्टर नहीं होता है तो आप घरेलू उपाय उपाय भी कर सकते हैं। फिलहाल वीडियो लंबा हो जाएगा, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और कोशिश करें सबसे पहले डॉक्टर के पास जाने की। इससे पहले मैं वीडियो में बारह घरेलू उपाय आपको बताऊं, आपसे गुजारिश है सबसे पहले आपको अपने घर की आसपास की सफाई रखें, ठीक है। घर के आसपास आप सफाई रखें, क्योंकि माननीय नरेंद्र मोदी जी ने दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह को एक योजना चलाई थी जिसका नाम था सफाई सफाई अभियान योजना। सोचन की बात है, जरा सोचिए कि हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी एक प्रधानमंत्री होने के बाद भी अपने हाथों से सफाई करके एक आपको सलाह देते हैं कि आप आप भी सफाई करिए। जब एक हमारे देश का प्रधानमंत्री सफाई कर सकता है झाड़ू से, तो आप क्यों नहीं कर सकते? हम और आप तो एक आम आदमी हैं। तो सबसे पहले आप अपने घर के आसपास सफाई रखें, ठीक है। फिर आपको जब रात को आप सोएं तो बिना मच्छरदानी के ना सोएं, मच्छरदानी का प्रयोग करें, ठीक है। फिलहाल जानकारी देंगे डेंगू बुखार से घरेलू उपाय बचने के। डेंगू फीवर एक संक्रामक है जो डेंगू वायरस की वजह से होता है। मच्छर डेंगू वायरस को फैलाते हैं। डेंगू फीवर को हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है।
क्योंकि इस बुखार में हड्डियों में असहनीय दर्द होता है। डेंगू फीवर के कई लक्षण हैं, जैसे बुखार, सिरदर्द, त्वचा पर चेचक जैसे लाल चकत्ते, मांसपेशियां और जोड़ों में दर्द। अगर इस तरीका का कोई आपके शरीर में लक्षण है तो समझिए आपको डेंगू बुखार है। डेंगू बुखार आने पर तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से ही संपर्क करें। फिलहाल मैं घरेलू उपाय भी बताऊंगा, इनको भी आप अपना सकते हैं। डेंगू का समय पर उपचार बेहद ज़रूरी है। डेंगू बुखार का समय पर उपचार बेहद ज़रूरी है। वैसे तो इसके लिए डॉक्टर से ही परामर्श करना चाहिए, लेकिन कुछ घरेलू उपाय भी हैं जो आपको डेंगू फीवर से बचने में मदद कर सकते हैं। वन, विटामिन सी। खाने में जितना हो सके खाने में जितना हो सके विटामिन सी युक्त पदार्थों का सेवन करें। विटामिन सी आपको स्वस्थ रखने के साथ ही शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। इसके अलावा ये किसी भी प्रकार के संक्रमण को फैलने से भी रोक सकता है। नंबर दो, हल्दी का प्रयोग। किसी भी रूप में खान पान में हल्दी का सेवन करें। सामान्यतः सब्जी या दाल में हल्दी का प्रयोग होता प्रयोग तो होता ही है। इसके अलावा आप चाहें तो हल्दी दूध हल्दी वाले दूध का सेवन कर सकते हैं। इसमें मौजूद एंटीबायोटिक तत्व आपके प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत कर बीमारियों से आपकी रक्षा कर सकते हैं। नंबर तीन, तुल नंबर तीन, तुलसी और शहद। तुलसी और शहद का प्रयोग करने से भी डेंगू से बचाव किया जा सकता है। इसके इसके लिए तुलसी को पानी में उबालकर इसमें शहद डालकर पिया जा सकता है। इसके अलावा आप काढ़ा या चाय में तुलसी का प्रयोग कर सकते हैं। तुलसी के पेड़ गांव में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। इसमें मौजूद एंटीबायोबैक्टीरियल गुण बीमारियों से बचाव में सहायक होते हैं। नंबर चार, पपीते के पत्ते। जी हाँ, नंबर चार पे आता है पपीते के पत्ते। डेंगू के इलाज में पपीते की पत्तियां बेहद इलाज के रूप में जानी जाती हैं। पपीते के पत्ते का रस निकालकर दिन में दो बार लगभग दो या तीन चम्मच की मात्रा में लेने से डेंगू डेंगू बुखार से बचाव किया जा सकता है। इसमें प्रोटीन से भरपूर पपेन नामक एंजाइम पाया जाता है जो पाचन शक्ति को ठीक करता है। इसके अलावा लाल रक्त कणों में भी वृद्धि करता है।
नंबर पाँच, अनार। डेंगू बुखार में शरीर में होने वाली रक्त की कमी और कमजोरी को दूर करने के लिए अनार का सेवन फायदेमंद होता है। इसमें मौजूद विटामिन ई, सी, ए और फोलिक एसिड और एंटीऑक्सीडेंट बेहद लाभप्रद साबित होते हैं। ये लाल रक्त कणों के निर्माण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जो खून की कमी को पूरा करने में सहायक होते हैं। नंबर छः, मेथी। मेथी की हरी पत्तियों का सेवन डेंगू से बचाव में मददगार होता है। इसके प्रयोग से शरीर से सभी हानिकारक और विषाक्त पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। इसके अलावा शारीरिक दर्द और अनिद्रा की समस्या में भी ये लाभकारी होती है। इसकी सब्जी या इसे पानी में उबालकर प्रयोग किया जा सकता है। इसके अलावा मेथी दाने का प्रयोग भी किया जा सकता है। नंबर सात, गिलोय। गिलोय हर तरह की बीमारी में अमृत के समान होती है। नंबर सात पे आता है गिलोय। गिलोय हर बीमारी की गिलोय हर तरह की बीमारी में अमृत के समान होती है। इसके प्रयोग से लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है और प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा होता है। तुलसी के साथ इसका गाढ़ा बनाकर पीने से लाभ होता है। इसके अलावा गिलोय का जूस या इसकी गोलियां खाना भी फायदेमंद हो सकता है। दिन में दो से तीन बार किसी भी रूप में गिलोय का प्रयोग करना डेंगू से बचने के रामबाण उपाय हैं। नंबर आठ पे आता है बहुत ही महत्वपूर्ण बकरी का दूध। नंबर आठ, जी हाँ, डेंगू बुखार होने पर बकरी के दूध का सेवन बेहद फायदेमंद होता है। बकरी का दूध बहुत आसानी से गांव में मिल जाता है। जी हाँ, डेंगू बुखार होने पर बकरी का दूध का सेवन बेहद फायदेमंद होता है। इसके लिए बकरी का बकरी का कच्चा दूध दिन में दो से तीन बार थोड़ी मात्रा में पीने से लाभ होता है। इसके अलावा ये खून की कमी को दूर कर प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत करता है और शरीर व जोड़ों के दर्द में लाभकारी होता है। नंबर नौ, ज्वारे का रस। ज्वारे यानी गेहूं की घास का रस पीने से भी रक्त में प्लेटस का निर्माण तेजी से होता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। प्रतिदिन दो बार इसका प्रयोग करने से डेंगू का खतरा कम हो जाता है। नंबर दस, सामान्य भोजन के अलावा सूप का प्रयोग भी जरूरी जरूर करें। इसके ये आपके स्वाद को बरकरार रखेगा और भूख ना लगने की शिकायत दूर करेगा। इसके अलावा दलिया का प्रयोग करना भी बेहतर होता है। ये आपको ऊर्जा देने के साथ ही पाचन को दुरुस्त करता है।
नंबर ग्यारह और बारह, हर्बल टी। हर्बल टी का प्रयोग करने से शरीर के हानिकारक तत्व बाहर निकल जाते हैं और रोग प्रतिरोधक क्षमता में भी वृद्धि होती है। दिन में दो से तीन बार हर्बल टी का प्रयोग जरूर करें। नंबर बारह, इसके अलावा मच्छरों से जितना हो सके, ठीक है, देखिए नंबर बारह, इसके अलावा मच्छरों से जितना हो सके बचाव करना डेंगू से बचने का प्रमुख उपाय है। मच्छरों से बचने के लिए हर संभव सावधानी बरतें और पानी का जमाव ना होने दें। घर के आसपास सफाई रखें क्योंकि इसमें मच्छरों के पनपने की संभावना अधिक होती है। डेंगू के लक्षण सामने आने पर या किसी भी प्रकार की अन्य समस्या होने पर दवा लेने से पूर्व डॉक्टरी परामर्श अवश्य लें। दोस्तों, जितना हो सके अपने नज़दीकी डॉक्टर से ही संपर्क करें। दोस्तों, जैसे ही खांसी बुखार का कोई भी लक्षण आपके शरीर में हो, अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें क्योंकि इस समय डेंगू का बुखार बहुत ज़बरदस्त चल रहा है। दोस्तों, नीचे लाल कलर में लिख के आता होगा सब्सक्राइब। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल का घंटा जरूर दबा दें ताकि आप देख सकें आने वाली कल की वीडियो सबसे पहले। दोस्तों, हमारे चैनल पे मोदी सरकार की, राज्य सरकार की सभी प्रकार की सभी सरकारी योजनाओं की जानकारी हर दिन मिलती रहती है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, ये एक सलाह है, ना कि डॉक्टरी परामर्श। बुखार होने पर अपने नज़दीकी डॉक्टर से ही संपर्क करें। दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।